नमस्कार, मैं आशा, नियोज आपतर में आप सभी का स्वागत है 11.45 TTI Playground में 26 तारीक को भारती जनता पार्टी के द्वारा COVID Vaccination Camp का आयोजन किया गया इस कैम का आयोजन भारती जनता पार्टी के फॉर्मर स्टेट प्रेसिडेंट, Home Ministry Advisory Committee के मेंबर श्री विशाल जॉली और उनके कारेकरताओं द्वारा किया गया आईए देखते हैं श्री विशाल जॉली ने क्या कहा आईए ग्यारा चर्मा में राजेज भाई और रुबाना जी का बहुत आगरे था बहुत दिन से लगे हुए थे कि यहाँ पे वेक्सिनेशन केम्प लगाना है तो यहाँ का लोग को नजदीक में उनका शेयर उनका गाउं में उनका घर के पास वेक्सिन लग जाए आराम से इसके लिए राजेज जी और उबाना जी निरंतर प्रयास कर रहे थे तो भारतिय जन्ता पार्टी के जो हमारा राज़्टिय नेतरित्तु का अवाहन और प्रदान मंतरी शरी नरेंद्र मोदी जी का जो अवाहन है कि सबको वेक्सिनेट होना है और वेक्सिनेशन लगाने में पूरा पार्टी के कारिकरता पूरा देश बर में और उसी तरह से अंडमान निकोबार दीफ समू में भी लगे हुए है कि कोई भी घर कोई भी वेक्ति छूटना नहीं है वेक्सिनेशन चे क्योंकि करोना के ये जंग में यही सबसे मजबूत हतियार वेक्सिनेशन है और हर वेक्ति को वेक्सिनेट करना है और यही हमारा सुनिता जी हमारा स्टेट का इंचार्ज है अंडमान निकोबार में वेक्सिनेशन लगाने के लिए और उनका नेत्रित में हम सब लोग यही प्रयास कर रहे हैं कि कल कलिकट में हुआ ये पूरा हफता हम लोग ये second एक हफता चला रहे हैं कारिक्रम इससे पहले भी हमने कारिक्रम चलाया था वेक्सिनेशन सभी जगा लगाने का और कल तो कलिकट में एक इतियास रचा हमारा एकाम भाई वहां का इंचाई था एक ही दिन में एक केंप में 715 लोग को लगा रहा है कहीं 500 कहीं 600 इस तरह का नंबर में लोग आ रहे हैं उमड के आ रहे हैं और जोश है लोगों में वेक्सिन लगाने के लिए और हम आपके माध्यम से आज भी यहां पे जो लोग उपस्तित हैं उनसे भी आग्रह करेंगे कि जब आप लोग वापस घर जाए तो अपना परिवार में या अपना अगल बगल में पडोस में कोई भी वेक्ति हो कोई भी माता बहन हो जो वेक्सिन नहीं लगाया अभी तक चाहे वो 18 से उपर का हो या 45 से उपर का हो उनको जरूर यहां भेजिएगा इतना असानी से वेक्सिन आपको बजार में नहीं लगा स इसलिए आप सबसे भी एक जो ग्यारत चर्मा के निवासी है जो यहाँ पर वाज उपस्तित है वेक्सिन लगाने के लिए आए हैं कृपा करके ये मोदी जी का अकेला के जंग नहीं है वो नित्रित तो दे रहे हैं लेकिन हम सभी कारी करता पार्टी का और एक एक भारतवासी का करतव यह है कि हर वेक्ति को वेक्सिनेट कराने में अपना अपना भूमी का अदा करें और अपना घर में अपना घर से शुरुआत करें अपना पडोस से शुरुआत करें हम लोग ऐसा किसी वेक्ति को छोड़ेंगे नहीं जो वेक्सिनेट नहीं हुआ है और उनको में परिशानी है तो अटो वेगारा या अपना बाइक में भी बेठाकर यहां लाके वेक्सिनेट करा है जितना भी लोग आज इस वेक्सिनेशन सेंटर में ग्यारेच चर्मा में आएंगे हर एक को वेक्सिनेट किया जाएगा यह अमले प्रबंद किया है यह डिरेक्टरेट अंदमान से जुड़ी सभी छोटी वड़ी खबरे देखने के लिए हमारे अपने न्यूज आप तक यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन प्रेस करना ना भूले हमारा अपना न्यूज आप तक आप सच देखेगा अंदमान